इछले साल पंजाब दे ओ कैंडीडेट जो बीएड चे अड्मीशन लेना चौनदे सन इस दे बावजूद के बीएड कॉल जान विच काफी सीटा खाल ली रही है फिर वितिन हजार कैंडीडेट बीएड विच अड्मीशन नहीं ले सके उना दा साल खराब होया उना दे पैस कैंडीडेट टाइमली जान लेन दे कि इस वार बीएड अड्मीशन दा मोड की है प्रोसेस की है और केडियां दिखता हैं जा केडे चेंजिज आ चुके हैं तां ओ तेन हजार बीएड दे कैंडीडेट डिस्टर्ब ना हुंदे ओ अपना साल खराब ना कर पान दे सो इसलि उस दियां महत्ता पूरण तरीखां की रह सक दियां हन एवी दस्सांगा के तरीखां विच परवर्तन आएगा नेचुली है अडवांसमेंट हो जल्दी सब कुछ होन दी संभावना मतलों कोशिश कीती जाएगी एक अलवक्री है के हुंदा की है लेकिन जेक जल्दी कीती जाएगी तो अन्नों त्यार रहना पाएगा एवीडियो ओना तिन हजार केंडीडेट जेना नुकसान हो चुका है अगे तिन हजार किसे दा नुकसान ना होए उसली बनाई जा रही है डेट इस वाए समय सिर्फ जागरुक हो जाना चाहिए दा हन सीटा किनिया पंजाब च किती है इस तो इलावा होर के इस मस्यमा तो अनों आ सकती है हम जेडी तो अडी परेशानी ते पैसे दा लॉस मेंटल अनर्जी दा लॉस दा कारण बन सकता है इस वीडियो विच जाना गे शुरू विच सिर्फ मैं दसांगा कि पिछले साल केडियां डेट्स रही है हम लग कर दो हजार बाइनु मतलब पंजाब सदकार में गुर्णानक देव युनिवस्टी दी रिस्पॉंसिबिल्टी लगाई कि ओ बीड दी अड्मीशन करन लेई सारा प्रोसीजर कंड़क्ट करेगी सो गुर्णानक देव युनिवस्टी नों जिम्मेवारी दिती गी इस तो हो या में प्राब्लम जड़ी मैं शुरू हुच शेयर कीती है हो एही रही है कि एंट्रस टेस्टस देना है नहीं देना है मैनेजमेंट कोटे वाले ने देना है उस दे जवाब तनों स्विच मिलनगे एडवर्टाइजमेंट के दो आई है अच्छी मैं दो हजार बाइनू एडवर्टाइजमेंट आई है नेच्रूली है कि इस वार इस तो काफी पहला और दी संबाबना है उस दे वक्रा वीडियो पहला जारी कर दोंगा कि में ए संबाबना है उस दे पिछे लॉजिक की है हां मैं तनों इशारा कर देता है फारंपरंदी आखरी मिती ठाई जून इस अब तो ज्यादा इंपॉर्टेंट है इस तो बाध डिस्टर्बंस हों दिया जै तिन हजार ओ गेंडिटे उन्हां ने थाई जून ते परिया हुंदा था उन्हान नुक्साना हुंदा इस तो इलावा हो भी केंडिडेट डिस्टर्ब हो जना ने जना दी चलो बाद व विद्यार्थियां दे उना दे रिजल्ट नीजिया इदे विद्यार्थियां कोई कसूर नहीं है नेचुरी इस बार गुरुनाने दे विजनिवेस्टी की प्लान कर दी है कि किस तरह असी इस प्राब्लम नो सॉल्व कर सकते हैं ओ मैं अगे चलके दसांगा जहां एक्स वीड इना पहला भी प्रिख्या हो सकती है ता जो सेशन जो टाइम सर शुरू किता जा सके अच्छा एंट्रस टेस्ट जाड़ा था दाखला प्रिख्या कदो ही कत्ती जुलाई नो ए बिल्कुल फाइनल एही डेट है दो कंड़क्ट कर लिया गया सी यह लगदा सी कि जो दो एड लेट दिति दिति के एक दम गुर्णानक दिव युनिवस्टी ने के एक्स्टेंड हो जाएगी पर एक्स्टेंड नहीं हुई नहीं जान लेना जरूरी है के हर हालत विच कत्ती जुलाई तक तोड़ा एंट्रस टेस्ट हो जाएगा तोरी उस तो काफी पहला हो जाएगा कत्ती में नहीं कत्ती जुलाई नहीं उस तो काफी पहला हो जाएगा अच्छा इंग्लिश वाले जे बच्चे नों प्राब्रम होंदी कई आउट आफ पंजाब होंदे इसलिए स्लाइड रखियां और ये रीड कर सकते ने वैसे पंजाबी उननों होंदी होईगी इनना सम इस वीडियो दा एक लेना है तो एंट्रस टेस्ट देना पहना है एंट्रस टेस्ट लेही कब रहां अंदी कोई जुरूरत नहीं है थोड़े जे टाइमली एफ़र्ट करने पहने ने ओदे ली में पीविज येर दे पेपर एंट्रस टेस्ट दे पाए होईने ओ सॉल्व कर देप पच्ची ती प्रसेंट मांक्स वद जानगे एवीडियो इस चैनल दे प्ले लिस्ट विच अवेलिबल ने पिछले साल क्लासिस को दो स्टार्ट हो गया सी एक अक्तूबर दोहजार बाई नो क्लासे स्टार्ट हो गया सी एवीडियो बारे थोड़ा जांगरी दी था तुसी learn to actualize channel ते जाके playlist विच एंटर होना है playlist विच तुनों ए फोल्डर मिलनगे for example be ad enters mock test मिलेगा दे सकते हो be ad enters test previous year paper चौवी वीडियो पैयाने काफी ने शाइदे भी सारियां देखनियां ना पैर आइडिया मिल जाएगा नाल नाल ट्रिक दसे ने किस तरह तुसे solve करनी है इस तो इलावा जो important information है subject combination दी है जाँ जडियां be ad admission procedure नाल related problem आ दिया है ओ वीडियो पिछलियां भी पैयां पर आओ इस वरे में नाल नाल वी तो अनो इंडिकेट करता रहांगा जे पिछली वीडियो हीगी नाल रेफरेंस दिन्दा रहांगा तो एंट्रस टेस्ट लिए तो अडली sufficient वीडियो है इस बार नवे जो question आये ने गुरुनानकदीव इनिवस्टी वो लो ओ वी डिसकस करांगा और जेड़ी predictable मैं पता है कितो मन्त जान डेड़ में हिन्या पहला इस सरा कुछ शुरू किता जावे इस तो वद्ध भी सोचे जा सकता है ओधी planning चल रही है उनालना मैं दसांगा अच्छा पंजाब विच टोटल कॉलेज किने सीट किनिया उस दी जानकारी तो अडे सामने है टोटल नंबर ओफ कॉलेज है लगबग 212 एक दो कॉलेज बंद हो सकने अब जेक्शन हो सकते हैं कोई जानकारी नहीं है सीट्सीन इज कॉलज मीनिमम मान फिफ्टे सीट्स हर नहीं काफी कॉलज सौ सीट्स न बहुत क्टे कॉलज में जिथे 200 trud्स हों इस सीट्स न Son दा तुसी टीचर बढ़ना है ओ तुसी ग्रेजुएशन च पड़े हुंदे हन उधी अधा आरते तो अडिये अडिये अडिमिशन हुंदी है और कॉलेज वीच वीच ओंबीनेशन होना चाहिदा है फर एक्जांपल सोशल साइंस है बच्चे ने पड़ी हुई उस ते अलग वीडियो आंगे तो पैडागोजी ऑफ सोशल साइंस सोशल स्टडी लेई ऐलीजिबल होईगा बीएड कॉलेज वेच एसस्टी होनी चाहिदी है जै किसी ने कमर्स बीकॉम किती हुई है तो उस कॉल कॉम्बिनेशन तो उसी लेना है जाम बढ़ना है ता उस कॉलेज विच वो कॉम्बिनेशन बढ़ना चाहिदा है इसलिए तो उन्हों नाल नाल गाइडेंस दी जरूरत पाएगी क्योंकि मिनिमम दस तो वी प्रसेंट कैंडिडेट इस नॉलेज दे गलत होन करके डिस्टर और किसी चैनल तो ला सकते हो जित्ते जिस परसन नो पूरा विश्वास है जिस परसन को पूरी नॉलेज है जो टीचर एजुकेटर होनगे जड़ेट कॉलेज पढ़न देने प्रिंसिपल्स होनगे वो बैटर होनगे तो टोटल नंबर आफ सीट्स अवेलेबल इन हो समझ लेने चाहिए है पंजाबी विच सेम है के 22,000 सीटा पंजाब अविलेबल ने उर्जा पंची अच्छा सीट्स सौरी दाखला प्रिख्या बिनेकार दी कुल गिंडती पिछली वार किन्नी लई है एह हुन इंपॉर्टन जानकरी है तो अडेली तेरह सार सथ सो ब्या थोड़ी चेंज होगी किसी क्योंकि कुछ बच्चेयां दे अब्जेक्शन लगे हुए सी और अब्जेक्शन हटा के युनिवस्टी ने कोशिश किती के जो भी अब्जेक्शन सी उन्हों हटा के सीट देती जावे हम मिल गए लेकिन बच्चे तंग होए इसलिए फॉर्म अब्जेक्शन देता सी उन्हों सीट ने सी मिली ओ बच्चे सी जेड़े किसे ना किसे तरीके ना क्वालिफाइब नहीं सी कर रहे अलिजिबल नहीं सी उसलिए पिछली परिख्या जड़ी ग्रेजुएशन दी है उस ते कारण उस चो मार्क्स कठोन करके अलिजिबल नहीं सी हां ज़एंटरस टेस्ट दी हैंटरस टेस्ट चोवी मिनिमम मार्क्स रखे जान दे हन इस वर देखते हैं उससे डफरेंट वीडियो आ जाएगा किने मार्क्स रखे जान देने वह सानी नहीं लए जा सकते ने जड़े वीडियो तो नुदस्ट रुश्य उस देदार थी इना तो इलावा इना तो इलावा जना नूँ सीट मिलुगी इना तो इलावा जिनाने अंटरसेस देटता सी तिन हजार अजरी ही कैंडीडेट होें जडिया कि ओपीडियो बनाया जारी है बिग प्राब्लम उसनों देखो मैं जवाब देता है नॉर्मली की हुंदा है कि 2 साइकल हुदे ने कॉंसलिंग वे। एक क्यों दो हुदे ने एदे नाल नाल मैं दसदा रहांगा। पहले कॉंसलिंग साइकल विच जिसनों अडमिशन नहीं मिली ओ दूसरे विच मिल सकती है जहां कॉलेज शिफ्ट करना है वगयरा वगयरा। पर पिछले कई सालना तो यह चल्दा आ रहा है कि पहली कॉंसलिंग दूसरा साइकल उस तो बाद तीसरा साइकल एक हुंदा है जिदे विच जिसनों ओपन कह देता जानदा है ओपन अडिमीशन थर्ड कॉंसलिंग ओजिडे बच्चे तिन हजार दा नुकसान होया उदा कारण ए टाम सी के जो दो कॉंसलिंग विच नहीं अडिमीशन ले सके लास्ट ते जो बाडी वी कंड़क्ट कर दी है इस वर जब इंग रानंग दिव यूनिवस्टी करेगी और ओ ओपन कर दन दी है लेकिन पिछली वार ओपन अडिमीशन नहीं होई है नैचुली है कि जो प्राइवेट कॉलेज वाले सी ओव सेक्टरी हायर एजुकेशन को अपील लेके गए कि ओपन पिछली वार वांग कर दिती जावे जदो ओपील ना सुनी गई तक कोट को गए हाई कोट को हाई कोट ने कहा कि पिछले वर्यांदे अदारते डिसीजन ले लेना चाहिए 15 दिन दते गए इस सारी गलनों जेडी मैं तो हनूं 10 सेकंड विच दसी है इस नूं कर दे कर दे चार पांच छे सत महिने गुजर गए एन्ने विच बीर दा पहले समिस्टर दा एक्जा काम आ गया ओतेन हजार बच्चे जिड़े कह रहे संके साड़ी अडमीशन होई है मतलब कि जो ओपन हो गई सी ओबच्चे ओपॉल जांको जान दे सी कॉल जांवाले थोड़ी जी फीसले के उना दी अडमीशन कर लेंदे सी अडमीशन लेंड तो बाद क्लासां वी कर लग दिया रही है और बच्चे उना दा प्रोसीजर भी पूरा कर दे रहे जो टीचिंग लर्निंग दा सी लेकिन जदो वेट कर दे कर दे केस हैना लंबा चला गया फर्स्ट स्मिस्टर दे पेपर आ गया ओधो डिस्टर्बंस ब्लास्ट पूरा हो गया ओधो कॉलेज वी सी के पिछले वर्या मांगे इस वर भी हो जाएगा लेकिन परवर्तन आया के जहां नहीं हो या देट इस वाइए इस वीडियो दी में गल जडी कहना चाहना हां हर हालत विच एंट्रस टेस्ट जरूर देए हो जेंट्रस टेस्ट दिता होएगा तो हड़ी अड्मिशन नही रुके गी पिछले साल हलात इस सर इस हद तक बत्तर क्या जा सकता है क्योंकि कुछ बच्चे तिन हजार बच्चे जिना ने एक्जाम दिता उना दे विच्चों कहियां ने सी टी एटी सी टेट जेडा की जॉब लेंड तो पहला आया टी एक्ट मताबक तो अनों टीचर एल जे तुसी पहले स्मिस्टर विच बी एड जान डी एलेड विच हो तब तुसी टी एटी जो सेंटर द्वारा कंड़क्ट किता जानदा है जाँ पंजाब द्वारा जा किसी होर स्टेट द्वारा कंड़क्ट किता जानदा है उस विच अपियर हो सकते हो मतलब तो अड़ी हो गई तुसे सीटाड दे सकते हो उन अवना बच्चेयाने सीटाड़ यह सीटाड़ पास कर गए दिखना दुख दुख त्याना दिखना वो सीटाड़ पास कर गए लेकिन 6 मीहने बाद उना ऊंग पता लगता है कि उना अड्मीशन ही नहीं हुई सुप्रीम कोड दे मताबक बच्चे दी अड्मीशन होई होनी चाहिए है वने थे अड्मीशन एक्च्छल नहीं होई क्योंकि यूनिवर्स्टी नू रिटर्न जान दी है तो आड़ी बेसिक इंफोमेशन थोड़ी फीस जान दी है उसनों स्टूड करेंट रिटर्न के बोल देने ओ होई होनी चाहिए है क्योंकि ओन नहीं गई होई सी इसलिए सीटेट जेड़े पास कर चुक्के सी ओपास किता होया सीटेट भी नली फाई हो गया जीरो हो गया तो बच्चेयां दा अग्रेशन ज़रूरी सी कि सिस्टम दे फला उना दा वोट है उथे मिनिस्टर भी हाजर ने और बच्चेयां ने प्रोटेस्ट कीता है कि उन्हां का साल खराब हो गया है मैं इससे लिए कह रहे हैं कि इस वरे नौबत ना आवे टाइमली जे तुसी भी एड्मिशन लेना चांदे हो ते एंट्रस टेस्ट ते उसने प्रसीजन कर दे रही हो देखो अथारटी अपनी एक्स्प्लाइनेशन दे रही है तो अनुपता है कि एडमीशन जेड़ी है पिजाब गवर्मिट हाई कोड़ दे अंदर सेंट्रलाइज एडमीशन विद एंट्रेस एक्जाम हों दी है तो आटे वी चो जिनने भी पच्चे है नहीं किसे ने एंट्रेस एक्जाम नहीं दिता सब्सक्राइज दास साल तो पिछले 2013 तो लेके साटी यह थे लेगेसी इस तरह चली आ रही है हिस्ट्री के हार वार जदो एंट्रेस एक्जाम क्लियर कीते हुए बच्चे खत्म हो जांदे है उस तो बाद कोड अलाओ कर देंदी ह इते बस नहीं कि एजुकेशन मिनिस्टर जा कंसर्ट मिनिस्टर जेस एरिये विचे नेच्रले कटना है लेकिन एदुख तिन हजार बच्चे आदा है ओं मिनिस्टर नाल वी आमना सामना करना प्याना बच्चे नो लेकिन फिलहाल जद तक के वीडियो बन रही है इस वार अमीद ना किती जावे कि पिछली वार वंगू ओपन हो जाएगी ओपन ना होंदी पूरी संभावना है क्योंकि हुन तक कुछ नहीं होया तो हर हालत विच रिपीट करें हैं एंट्रस टेस्ट देना बियर दा एंट्रस टेस्ट देना ज़रूरी है बेशक तुसी म मैनेजमेंट कोटा है ये बच्चे ओने जेड़े 13 परसेंट जेड़ा मैनेजमेंट कोटा सी हाला कि मैनेजमेंट कोटे लेई एंट्रस टेस्ट देना ज़रूरी नहीं सी पर युनिवर्स्टी ने पिछली वर क्या सी कि देना पहेगा हां बाद विच उनना ने 24 और या जो प्रोसीजर ने बेशक्त उसी पूरी बीएड करनी है उस दी अपडेट इंफोमेशन साथे को रेगुलर हुं दी है क्योंकि पिछले वी साल दा तरजर्बा मेरा टीचर एजुकेशन इंस्टिट्यूट दा है हुन जे तो नो किसे तरह दी गाइडेंस चाही दी हुए लिखना है ओ क्वेशन दा आंसर डिटेल ऐसे टाइप एंसी क्यू हर कुछ तो नो मिलेगा टीटी दी गाइडेंस ते कोचिंग इवन तो नो किस तरह लॉजिकल ट्रिक्स नाल किस तरह अपनी मेंटल एनर्जी बचा के आसी कॉस्टेंस नो सॉल्व कर लेना है पिछले साल कॉस्टन सॉल्व कर लेने सब कुछ इथे अवेलेबल है बाक्स बीच किस तरह जादा लेने ने गौर्मेंट जॉब लिए लिजिबल किस तरह होना है बीएड विच परफॉर्मेंस बैटर कि दा देनी है अच्छा अपनी कॉंबिनेशन सब्जेक्ट तो डेली केड़े बै चैनल ते ये वीडियो इससे लिपार यहां के बीएड दे हर स्टेप ते इवन बीएड ड एड एमेड पी हडी तक दी कोई गाइडेणस तो नों चाहिए हुए, यूजी सिन अठ दी गाइडेंस चाहिए, तुसी प्रफ्टन दस परफॉर्मेंस ब्सक्राइडे चाहिए, नहीं है comment box to solve हो जाएगी में पॉइंट किया के तुसी करना की है जिसारी वीडियो नहीं देखने किसे ना share बेशक ना करो मैं कदे नहीं कहने मेरी वीडियो शेर करो यह करो पास एना idea share जरूर कर देना के बोल के कर देना वीडियो ना share करना के दाखला अंट्रस टेस्ट जरूर देना है हर हालत विचे कोई करना चांदा है उसनों कहना है इत्तों तक के प्राइविट कॉल जाएंविच जड़े तेरा परसेंट मैनेजमेंट कोटा है उसले उस विच विच वी जैतुसी अडिमिशन लेना चांदे हो तां एंट्रस टेस्ट देओ क्यों हो जोन रजे जूज हुंदी है परसेंट सीट लेरा हैै नचुरी तो अनों फीज ज्यादा देनी क्ता विच तो और टी देझा है पाटी थेयरोकी सार है बेशक त्यारी ना करो ट्रिक्स वाले वीडियो देखके देदो तो अटे किन्ने पैसे बच रहे हैं और टेंशन जो बच रहे हो जेड़ी विद्यारती तो अटे अपने पैड़ागोजिकल सब्जेक्ट हन विशे हन और रिजर्वेशन नीती है दो तिन पॉइंट में जेना करके तो अटे जो केंडिडेचर है रिजेक्ट हो जानदा है तुसी तंग हुंदे हो यूनिवस्टी दे गेड़े कड़ने जे कॉस्मिक अनर्जी चाहेगी तां किसे तरह अंदा कोई कोश्चन होवे तोड़ा किसे तरह अंदा कोई कोश्चन बीएड एंट्रस टेस्ट बारे बीएड दे करन बारे बीएड तो भाद बारे उस्ते तुसी पुछ सक्दे हो कमेंट बॉक्स लिख सक्दे हो थैंक दॉक्टर तीरसेंग